हाय दोस्तों, welcome to my channel BKSKBPL tricky method by Brijesh Kumar. दोस्तों आज का टॉपिक है मापन, मतलब मेजरमेंट। लंबाई की कुछ इकाइयाँ हैं। तो लंबाई की जो इकाइयाँ होती हैं तो एक होती है ब्रिटिश पद्धति और एक होती है मीट्रिक पद्धति। तो दोनों से हम देखेंगे तो उनके अंदर भी आते हैं जैसे M K S C, G S S I. तो इनका पूरी मेजरमेंट देखते हैं कि कैसे होती है। तो देखते हैं लंबाई की जो मीटरी मापें होती हैं वो कौन कौन सी हैं, मतलब कैसे आगे बढ़ते हैं। तो 10 मिलीमीटर बराबर कितना होता है, एक सेंटीमीटर, और 10 सेंटीमीटर बराबर होता है एक डेसीमीटर, और 10 डेसीमीटर बराबर होता है एक मीटर के बराबर होता है, और 10 जो मीटर होता है एक डेकामीटर के बराबर, 10 डेकामीटर बराबर एक हेक्टोमीटर, और 10 हेक्टोमीटर बराबर एक किलोमीटर होता है। इस तरह से ये मीटर दूरी की लंबाइयाँ बनती हैं। फिर आती है लंबाई की ब्रिटिश मापें जो हैं, ये कौन सी थी, मीट्रिक मापें थी, और आप आती हैं ब्रिटिश में। तो ब्रिटिश में 12 लाइन बराबर एक इंच होता है और 12 इंच का एक फुट होता है, 3 फुट का एक गज होगा, होगा एक गज होता है, और 220 गज बराबर एक फरलांग, 8 फरलांग बराबर 1760 गज या एक मील। मतलब एक मील में कितने फरलांग, 8 फरलांग होते हैं या 1760 गज होते हैं। तो आठ छः फुट बराबर एक फैदम और इनका मतलब साढ़े पच्चीस गज बराबर एक पोल होता है, 4 पोल बराबर एक चैन और 10 चैन बराबर एक फरलांग। 3 मील बराबर एक लीग और 3 मील बराबर एक लीग होता है। वन पॉइंट एक दशमलव एक पाँच मील मतलब सवा मील बराबर कितना होता है, लगभग सवा मील है, एक समुद्री या भौगोलिक मील के बराबर होता है। तो अन्य लंबाइयों की कुछ इकाइयाँ हैं, जैसे एक इंच बराबर 2.54 सेंटीमीटर के होता है, दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर के। एक मीटर बराबर होता है उनचालीस दशमलव तीन सात इंच के, और एक किलोमीटर कितना होता है, जीरो दशमलव छः दो एक मील के होता है, मतलब 60 के पास। फिर द्रव्यमान की कुछ इकाइयाँ आ जाती हैं। द्रव्यमान की जैसे इकाइयाँ हैं, इनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि द्रव्यमान की जो मीटरी मापें हैं ये कौन सी हैं, 10 मिलीग्राम से लंबाई जैसे है कि 10 मिलीग्राम, वहाँ पे मिली मीटर यूज होता था, यहाँ ग्राम यूज होगा। तो 10 मिलीग्राम बराबर एक सेंटीग्राम, 10 सेंटीग्राम बराबर एक डेसीग्राम, 10 डेसीग्राम बराबर एक ग्राम, 10 ग्राम बराबर एक डेकाग्राम, और 10 डेकाग्राम बराबर क्या होता है, एक हेक्टोग्राम, और 10 हेक्टोग्राम बराबर एक किलोग्राम हो जाएगा, और 10 किलोग्राम बराबर एक मेरियाग्राम होता है। तो द्रव्यमान की ब्रिटिश मापे हैं कुछ, इनको देख लेते हैं। तो सत्ताईस दशमलव तीन दो ग्रेन बराबर एक ड्राम होता है, और 16 ड्राम बराबर एक आउंस या चार हज़ार तीन सौ इकहत्तर बटा दो ग्रेन होता है। 16 आउंस बराबर एक पाउंड के या 7000 ग्रेन के होता है, और बीस हंड्रेड वेट बराबर एक टन होता है। तो एक टन कितना होता है, दस, बीस हंड्रेड वेट बराबर या 10 क्विंटल बराबर भी एक टन होता है।